हेलो एवरीवन दोस्तों तो आज की हमारी रेसिपी है गोभी, आलू, मटर, टमाटर की एकदम सूखी चटपटी सी सब्जी, जिसमें कि बिल्कुल भी पानी हम नहीं ऐड करेंगे, ना ही ये गीली होगी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप भी बना लेंगे और बहुत ही अच्छी लगती है। तो ले लेना है बंद गोभी, पत्तागोभी जिसे बोलते हैं, और इस तरह से खिली खिली पत्तागोभी लेना है। एकदम कटी हुई या बंद वाली ना ले, जो बिल्कुल अंदर से कड़क होती है वो ना ले। पत्तागोभी जब भी आप ले मार्केट से तो एकदम ऐसे उछाल के देख ले, वजन में बहुत हल्की लगे। हल्की pattagobhi ki sabji बहुत ही अच्छी लगती है। आप भी ये ट्रिक जरूर ट्राई करें जब भी मार्केट से लेने जाए। और इस तरह इसको लंबे लंबे लच्छों में काट ले, बहुत ही आसानी से कट जाती है। और इसके लिए हम ले लेंगे दो आलू। आलू को थोड़ा सा बड़ा बड़ा रखेंगे और लहसुन अदरक ले लेंगे। अदरक भी ले सकते हैं, लहसुन और हरी मिर्ची ले लें। इस तरह से हमने कट कर लिया है बिल्कुल बारीक। और ये मैंने लिए है फ्रोज़न मटर। जब मटर का सीज़न हो तो ताज़े मटर ले ले, नहीं तो फ्रोज़न मटर ले ले या मटर स्किप भी कर सकते हैं। और कढ़ाई में लगा ले तेल अच्छे से, थोड़ा ज़्यादा तेल अभी हम यूज़ करेंगे क्योंकि हमें आलू को शैलो फ्राई करना है, जिससे हमारी सब्जी बहुत ही सूखी बनेगी। अगर हम डायरेक्ट पत्तागोभी में डाल देंगे इसको तो यह गीली गीली सी सब्जी बनेगी। इस तरह से आप आलू अगर सब्जियों में डालेंगे तो आपकी सब्जी का स्वाद बहुत ही अच्छा बनेगा। और एकदम सरल सौम्यता से हम ये सब्जी बनाएंगे पत्तागोभी की। अगर ये हरी सब्जियों को बहुत सरल तरीके से कम मसालों के साथ बनाया जाए तो इनका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आपने भी कभी ट्राई किया ही होगा। लौकी, गिलकी, भिंडी, कोई सी भी सब्जी हो, अगर आप बहुत सादी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी लगती है ये सब्जियां, जितनी हरी तरीके से खाई जाए। तो आप देख सकते हैं हमारे आलू बहुत अच्छे से पक गए हैं, एकदम गोल्डन हमें पका लेना है ताकि कच्चे ना लगे। इस तरह की सब्जियों में कभी-कभी आलू बहुत कच्चे कच्चे से लगते हैं, तो अगर आप इस तरह से इन्हें शैलो फ्राई कर लेंगे तो कोई भी परेशानी नहीं होगी और बहुत ही आसान से बनके रेडी हो जाएगी, ना चिपकेगी ना कुछ होगा। अब हमारा हमने एक्स्ट्रा तेल बिल्कुल ही निकाल दिया है, थोड़ा सा तेल बचा है। मसाले में हमने सब्जी मसाला, धना, हल्दी, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, इतना ही मसाले लिए हैं। बाकी आप इंग्रेडिएंट की लिस्ट नीचे कैप्शन में देख सकते हैं। और बस कढ़ाई में हमें डाल देना है राई जीरा। तेल आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही कम कर लिया है और अब बहुत ही कम तेल लगेगा पत्तागोभी में। इसमें हम लहसुन ऐड कर देंगे। लहसुन की क्वांटिटी अच्छी ले लें। लहसुन हमारे बहुत अच्छे से जब भुन जाए, कच्चे लहसुन ना रखें, इसमें हरी मिर्ची डाल दें। आप चाहें तो अदरक का भी यूज़ कर सकते हैं, हरी मिर्ची तेज रखेंगे तो भी चलेगा। और अब हमारे इस तरह से मटर डाल देंगे। मटर को धो के थोड़ा सा सुखा ले, नहीं तो तेल के छींटे उड़ेंगे, तेल सारा उड़ जाएगा और यह अच्छे से पकेंगे नहीं। तो हमें मटर को हल्का सा सुखा लेना है, थोड़ा सा नमक डाल दे। हमने आलू में भी नमक और हल्दी ऐड किया है, इसलिए ये ध्यान रखें कि नमक का यूज़ अच्छे से करें। और हमारे जब मटर बहुत अच्छे से पक जाएंगे, हमें मटर को थोड़ा सुखाना है, हमें गीला नहीं रखना है, नहीं तो हम बॉयल मटर भी डाल सकते थे, लेकिन हम सूखी सब्जी बना रहे हैं। ये सब्जी आप एक बार ट्राई करेंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो इस तरह से ज़रूर बनाएं। और हमारे अब मटर देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक गए हैं। अब हमारे इसमें मसाले डाल देंगे। बस मसाले के तुरंत पकने के बाद, मसाले को पकने में वैसे टाइम नहीं लगेगा, हम हमारी पत्तागोभी ऐड कर देंगे।
और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आप कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव भी दे सकते हैं। इस तरह से अब हमारा मसाला भुन गया है। आप मसाले की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जैसे धना पाउडर थोड़ा ज़्यादा भी रखेंगे तो चलेगा, लेकिन कम रखेंगे तो ज़्यादा ही अच्छी लगेगी सब्जी, क्योंकि हरी सब्जियों में धना कम अच्छा लगता है। बस अब हम हमारी इस तरह से लंबी कटी हुई पत्तागोभी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो बस पाँच दस मिनट में हमारी सब्जी तुरंत बन के रेडी हो जाती है। सब्जी बहुत ही अच्छी लगती है, थोड़ी कच्ची कच्ची सी खाएं इसे तो इसका स्वाद ही अलग आता है। गरम रोटी घी के साथ इस सब्जी की बात ही कुछ और है। तो इस तरह से हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और बस पक के रेडी हो जाएगी। इस सब्जी को ढके नहीं, इस तरह से खुले में ही पका ले। ढके में पकाने से इसमें पानी आ जाएगा। अब इसमें लास्ट में हम ऐड कर देंगे हमारे पके हुए आलू और सबसे आखिरी में हम इसमें डाल देंगे चार बड़े बड़े पीसेस में किए हुए टमाटर। टमाटर को जब आप इस तरह से बड़े पीस में करके लास्ट में ऐड करेंगे तो टमाटर का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा और सब्जी भी एकदम ड्राई बनी रहेगी और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आएगा टमाटर का। तो इस तरह से चार टमाटर को रख दे बीच में और गैस की सिम गैस की फ्लेम बिल्कुल सिम कर दे और अच्छे से सब्जी को कवर कर दे। बस दो मिनट में ही ये टमाटर आप देख सकते हैं कितने अच्छे सॉफ्ट से हो गए, छिलका उतर गया है इनका, मतलब हमारी सब्जी एकदम पक के रेडी हो गई है। तो आप भी नेक्स्ट टाइम से इस तरह से पत्तागोभी बनाइए, खाइए और इंजॉय कीजिए।
तो अब आप।
मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.